हेलो चिल्ड्रेन, कैसे हैं? तो बच्चे, पिछले वीडियो में हमने Adjective के टाइप की चर्चा किया था। वो Adjective की टाइप जो है डिस्क्रिप्टिव और डिटर्मिनेटिव। तो आज मैं डिस्क्रिप्टिव के जो टाइप्स हैं उसकी चर्चा मैं एक एक करके करने जा रहा हूं। तो आइए हम विस्तार से इसको सीखें। तो बच्चे, डिस्क्रिप्टिव Adjective के जो भेद हैं उसको हम देखने चाहते हैं, वो क्या है? Adjective of quality. अब Adjective of quality है क्या, इसको पहले उदाहरणों से देखते हैं। तो आइए देखिए, द डॉग इज स्मॉल। ये स्मॉल क्या कर रहा है? डॉग का डिस्क्राइब कर रहा है, Quality बता रहा है कि डॉग कितना साइज का है, तो छोटा है, तो ये साइज बता रहा है। द वाटर इज क्लीन, पानी साफ है, यानी पानी के कंडीशन की बता रहा है कि ये साफ है। तो क्लीन क्या कर रहा है? डिस्क्राइब कर रहा है, Quality बता रहा है, यानी कि पानी क्या है, तो पानी साफ है। फिर देखिए, राम इज पोलाइट, राम विनम्र है, यानी इसके बिहेवियर की चर्चा कर रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि ये Quality बता रहा है, कैसा बिहेवियर है, तो पोलाइट है, यानी विनम्र है। फिर देखिए, द मैंगो इज स्वीट, आम कैसा है, तो आम मीठा है, यानी टेस्ट की चर्चा कर रहा है यहाँ पर। देखिए, स्नो इज वाइट, बर्फ उजला होता है, बर्फ के यहाँ कलर की चर्चा कर रहा है। तो आप बच्चे देख लिए कि ये सारे जो है से Adjective के Quality की चर्चा कर रहा है, कोई काइंड कर रहा है, कोई कंडीशन कर रहा है, कोई बिहेवियर कर रहा है, कोई साइज, कोई टेस्ट इत्यादि की चर्चा करने वाले को हम क्या कह सकते हैं? Adjective ऑफ क्या कह सकते हैं? Adjective of quality. तो आइए हम इसको परिभाषित करते हैं। तो बच्चे, आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ गए होंगे कि किस टाइप के Adjective की चर्चा होने जा रही है। तो यानी अब इसको हम परिभाषित भी करें तो क्या चीज़ है? एडजेक्टिव्स ऑफ Quality. इसको हम हिंदी में क्या कह सकते हैं? तो गुणवाचक विशेषण। तो इसको परिभाषित करें अंग्रेजी में, the adjective that describes the kind, condition, quality और degree of a noun or pronoun is called adjectives of quality.
अर्थात वैसे Adjective जो नाउन के गुण अथवा दोष की चर्चा करे, वर्णन करे, तो ऐसे Adjective को हम एडजेक्टिव्स ऑफ Quality कहते हैं। हम इसको उदाहरण से भी देख सकते हैं। आइए उदाहरण देखिए। यहाँ पर tall, long, thin, green, blue, फिर है noble, bad, good, sour, it is. अब इसको एक वाक्य में भी प्रयोग करके देख सकते हैं। तो देखिए, श्याम इज टॉल, यानी श्याम कैसा है आकार में, वो लंबा है। तो ऐसे Adjective क्या है, Adjective of quality. तो बच्चे आप समझ गए होंगे। आइए आप नोट कर लीजिए। Children I want to rub. तो बच्चे Adjective of quality के बाद अब आते हैं हम इनका उदाहरण की चर्चा करते हैं। अगला जो आएगा Proper Adjective की चर्चा करने जा रहे हैं। तो Proper Adjective क्या है देखिए, आप पहले इनको उदाहरणों से देखिए। India is a country, Bharat एक देश है। इंडिया क्या है, एक नाउन है। किस प्रकार का नाउन है, किसी खास देश की चर्चा हो रही हो रही है, तो ऐसे नाउन को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। अब यहाँ देखिए, इसी में दूसरे वाक्य को देखिए, he is an Indian farmer, वह एक भारतीय किसान है। अब देखिए यहाँ इंडिया से इंडियन बन गया, तब यानी प्रॉपर नाउन से Proper Adjective का निर्माण हो गया। क्यों Adjective का है? क्योंकि फार्मर से पहले ये आकर के क्वालिफाई करता है, यानी ये विशेषता बता रहा है कि कैसा, डिस्क्राइब करता है कैसा, तो भारतीय। अब यहाँ देखिए, England is a country, England is a country, माने इंग्लैंड एक देश है। अब यहाँ देखिए इंग्लैंड किस प्रकार का नाउन हो गया, कोई खास देश की चर्चा हो रही है ना, तो ये प्रॉपर नाउन में आता है। अब यहाँ देखिए, ही ड्रिंक्स इंग्लिश वाइन, वह अंग्रेजी शराब पीता है, तो यहाँ इंग्लैंड से इंग्लिश बन गया। ये क्या बन गया, प्रॉपर नाउन से Proper Adjective बन गया। क्यों Adjective कहेंगे, वाइन शराब के पहले आ करके ये बता रहा है कि कहाँ का शराब है, तो अंग्रेजी शराब है, इंग्लिश इंग्लैंड का शराब है। फिर देखिए, Russia is a country, Russia एक देश है। यहाँ रसिया क्या है, देश का नाम है, तो ये पक्का है कि ये प्रॉपर नाउन है। अब यहाँ देखिए, he is a Russian leader, वह एक रशियन नेता है। अब देखिए रसिया से रशियन बन गया, तो ये रसिया तो Proper Adjective है, सॉरी अब रसिया प्रॉपर नाउन है, यहाँ पर क्या बन गया? Proper Adjective बन गया। क्यों Adjective बना? क्योंकि लीडर के पहले आकर के ये क्या कर रहा है, कहाँ का नेता, तो रसिया का। तो इस प्रकार से आप समझ गए कि प्रॉपर नाउन से Proper Adjective का निर्माण हुआ, ऐसे Adjective को हम Proper Adjective कहते हैं। तो बच्चे एक बात और ध्यान रखने की जरूरत है, जिस प्रकार से प्रॉपर नाउन का फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है, उसी प्रकार से Proper Adjective का फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। तो आइए हम इसको डिस्क्राइब करें, यानी डिफाइन करें। तो बच्चे आप उदाहरण से समझ गए होंगे कि प्रॉपर नाउन से Proper Adjective किस तरह से निर्माण हुआ और किसी नाउन के पहले या बाद आकर के किस प्रकार से डिस्क्राइब किया। तो आइए हम इनका परिभाषित भी करते हैं। तो Proper Adjective मतलब हिंदी में क्या होता है? तो व्यक्तिवाचक विशेषण। तो इसका क्या परिभाषा हम दे सकते हैं? तो the adjective that is made from proper noun is called proper adjective. वैसे Adjective जो प्रॉपर नाउन से निर्मित होते हैं, बनाए जाते हैं, तो हम इसको उदाहरण भी देख लीजिए। तो देखिए यहाँ उदाहरण क्या है, आसाम से क्या बन गया, आसाम प्रॉपर नाउन है, तो क्या बन जाएगा, आसामीज, ये Proper Adjective हो गया। ब्रिटेन प्रॉपर नाउन है, तो ये क्या बन गया, ब्रिटिश बन गया। अब फिर उसी तरह से इजिप्ट, तो क्या हुआ, इजिप्टियन। तो इसी तरह के कलेक्शन को आप ढूंढिए, प्रॉपर नाउन से Proper Adjective बनाइए। तो बच्चे आप इसको नोट भी करें, लेकिन अगर किसी तरह के दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछें, और यदि नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए। धन्यवाद बच्चे।